विचारी होली नू होले महले दा रूप देनवाडी तर्त अनन्द पुर्दी पार्त वेच होली दा त्योहार बड़े उत्शानाल बड़े हर्शोहुलासनाल मनाया जान्दा है कईयां सुब्यां वेच ता होली दा एत्योहार लगातार महीना महीना मनाया जान्दा है इतिहास अते मितिहास अनुसार, होली दे कई पशोकड दरसाई जान देन, पशोकड पावें कोई भी होवे, पर एतिवार बिना वित्करे, बिना जात पात दे सारे ही लोक मनोंदे हैं, होली दा ते हार मनाउन दे हर सुबे अते हर कौम दे वको वक्रे टांगहन जिमें नवाबां दी होली लाठियां चला के मनाई जान दी राजपूतां दी होली राजस्तान वेच सवांग सवारियां कट के होली मनाई जान दी है जिस दुरान मरदान दे सेर मटकियां तर दिनियां ते पिछों मटे आराने उनानों शमका मार के होली मनाउनी शेड़ शाड़ दी खुल वाली होली ब्राज़ दी होली बिंदरा बनविच डफा वजा के मनाई जान दी होली रा जान देते चिक्कड अते रंग सुट के मनाई जान दी होली ए होली मनाउन दे हर सुबे हर कौम हर मजब दे वकरे वकरे टंगतरी के हन कोई होली दी पूजा करदा है कोई होली दा पुतला साड के कुशी मनाउन दा है पावें होली पुतला साड के जां पूजा करके मनाई जान्दी होए पर एस सब कुछ देनाल लोक अपने खुशी दा प्रक्टावा एक दूसरे उपर रंग सिट के जां पिछकारियां राही एक दूसरे उपर रंग वाड़ा पाणी पिछकार के कर देहन एक खास मनाउन दा तरीका है कोज जर पहला एस रीत वेच बहुती गरावट भी आगई लोक पशुआं दा गोहा मलमूतर को अलके एक दूजे उपर सिट दे भी देखे गए जां चीकनी मिटीदा को ओलबना के उस वेच रंग पा लोकांदे सरीर अते कपड़े खराव करदे सन मर्द ते औरतां कई वार अशलील हरकतां तक भी पुझ जान दे जिस कारण लड़ाई चा गड़ेता के नौबत पुझ जान दी पर इना रंगरलियां विचों सार्थक सिटा कोई भी ना निकल दा उन्ज ब्रामणा ने होलीदा ते वहार शुद्रा लई नियत कीता होया सी सत्गुरु कलगी तर पात्साजी दी दिर्ग द्रिश्टा सोच ने सोचया के ए होली वर गे ते वहार लोकाई दी पेड़ चाल हैं लोकाने अजहे कर्म करंतों बाज ता उना नहीं क्योंना एस होली दी रूप रेखा ही बदल दती जावे जेसनाल कौम वेच बीर रस परे ओ जंगी करताव वखान लई कई-कई महीने तियारियां करन अते आपनी बहादरी दे जोर संक्तां दे सामे दखाउन ता जो इना बहादरा अते बहादरी परे करतबावल वेख के बाकी लोकाई अंदर वी बीर रसी जोश परे एस कारजनू अमली जामा देन लई सत्गुर जी होली वाले दिना वेच उचेचे द्वान सज़ओंदे अते सब संक्तानू आतमक अनंद पराबत करंदी सिख्या प्रदान करंदे नाल नाल सिंगान दे मन वेच बीर रसी जोश परंदी किरपावी करदे होली नू सवैमान बीर रसी अते जंग जू रूप देके पार्ती जनतानू जो जारू बनाउनले गुर्देव जी ने होली तों अगला देन नियत करके होले दा नाबक्षिस कीता इस देन जुजारू सिंगान दे बहादरी परे जंगी कारना में संगतानू दखाउन अते आप विखन वास्ते सत्गुरू गुर्देव जी सिख फाउजान दे दो जथे बनादन दे एक फवजी जथा चरन गंगा देकंडे मोर्चा बंदी करके बैठ जानदा अते दूसरा दाल किला होल गड़ तों तियारी करके चरन गंगा पोज़दा एस दाल नाल चौदा गुर्दवारियां तों निशान साहिब तों से नगारे लेके सिंग बड़े ही उत्षा नाल चरन गंगा पोँच दे ते पहलों तों मोर्चा बंदी करी बैठे सिंगा नू दुश्मन जान के उनाउप पर हमला कर दे दवली गैगच मसनुई पाव नकली लड़ाई हुंदी ते जेडा जथा जित पराबत कर लेंदा सद्गुरू जी ओस जथे नू सरूपे ते इनामा नाल निवाज दे अते सवाच लठे दियां चादरां उपर खुले कड़ा परशादे कफे सजा के सिंगा नू मनमर जी अंसार लुटके खानदा हुकम दे आप उच्ची जगा बैठके अपने प्यारे गुर्षिखांदा ए निजारा देख परसन हुंदे एस तरह सिखांवेच पौजी करताब विखालन अते करन नाल जंग जू जोश वदेया इना होली वरगे ते होरानू बीर रसी मोड देन दी बदालत ही साथगरु जी ने चौदां जंगा लडियां अते इना सारेयां वेच शानदार होते प्रापत की थी आज तक भी कलगी तर पात्सा जीवलों चलाई रीत अनुसार स्री केसगर सहीव जी दे पावन अस्थान तो पंजां प्यारें दी अगवाई वेच मोहला निकलदा है अते निहांग सिंग फोजां आपो अपने पड़ावां अते गुर्तामा तो निशान नगारे तोंसे वजाउंदे चर्न गंगा दे कंडे मैदान विच सत स्री अकाल दे जैकारे गजाउंदे पहुंच दे हन अते हजारां संगतां एस पुरातन रवायती कवाईदनों वेखन लई बड़ी उत्सुकता नाल उडीक दिया हन सारी संगते सामने नियांग सिंग गतका बाजी कोड सवारी अते होर तरह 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 दे जंगी करतबान दे जोर वखा के संगतानों हरान कर दे हन इस सारियां बक्षशां कलगी तरजी ने स्री अनंदपुर सैवजी दी एस तरती ते कीती हैं इसलई नितानी मनुकता विच बीर रस पर नवाडी अते एस विचारी होली नू होले महले दा रूप दे के बीरता रग रग विच पर नवाडी तरती नू बारं बार जो हारां करनियां नम्सकारा करनियां ही बन दिया हन। मनुक्ही मन विच निमरता आके नामदा टकाओ मन विच हो जानदा है। साथ गरू साहिब स्री गरू नानक पात्साजीदा स्री राग अंदर पावन फुर्मान है कि प्रमात्मा ने मनुक नू अमोलक स्रीर रूपी दात परदान कीती है। जे एस स्रीर नाल करते दी साजी होई मनुक्हता दी सेवा अते प्रमात्मा दा सिम्रन कीता जावे। तादी ही जीव आत्मा नू पर्मात्मा दी दरगा विच बैठन लई थां पराप्त हों दी है। सेवा करनवाडा सेवादार फेर बां उच्ची करके लुडियां पौंदा होया खुशी दे नाल प्रबुदे दर नू जान्दा है। सेवादा पावन फ्रमान तानगुरु गरंद सहव जी दे आंग शबी उपर दरजा वेच दुनिया सेव कमाईया ताँ दरगह बैसन पाईया कहो नान के बां लुडाईया। पाईशैप आगुर्दास जी ने वी सरीर दे एकले एकले आंग दे डियोटी दरसा के ओना अंगानू ओना दे जिमें लगी कार करन दी प्रेरना दिती है। शरीर दा जेडा वी आंग आपनी डियोटी पूरी नी करदा पाईशैप जीने ओसनू तरकार पाईया। आपनियां वारा दि अंदर सतायमी वार्दी 10 मी पौड़ी वेके 25 इंज प्रमांदे ने के त्रेग सेर जो गुर ना निवै गुर लगै ना चरनी त्रेग सेर जो गुर ना निवै गुर लगय न चरनी, त्रेग लोएन गुर दर्स वेन, वेखे पर तरनी, त्रेग सर्वन उपदेश वेन, सुन सुर्त न तरनी, त्रेग जेबा गुर शव्द वेन, होर मंतर सिमरनी, वेन सेवा, त्रेग हाथ पैर, होर नेहफल करनी, पीर म रीदना पिर हडी सोख सत्गुर सरने इस नान करनाल जन सुने कपड़े पाके अतरफ लेल लाके स्रीर पवित्र नहीं हुंदा है हत्थां पैरान दुवारा एस श्रीर दुवारा सेवा करन देना सत्गुरु साहिब श्रीगुरु गोवन सिंग जी माराज अनन्दपुर सहीवदी इस पावन तर्थ उपर अपने सिंगासं ते ब्राज मान सन नजदीक कोज प्यारे सिख साथगुरा नाल बचन बलास संजे करके मन दे शंके दूर कर असीसा प्राप्त का रह सन साथगुरा ने अपने बचन नू विसराम दता ते अपने गडवई पाई जालम संग नू बलास विच आवाज मारी जालम संग जालम प्यास नू मटाओली थंडा पाणी लिया किसे कारण पाई जालम संग बाहर गया होया सी सद्गुरां दी पाणी मंगन दी आवाज सुन के संगत विच्चों एक चड़ दी जवानी दा नाजवान जिसने बड़े सुन्दर कपड़े पैरे हुई सन्दर डील डॉल हाथ बड़े कूमल पतले सद्गुरु जी ने नौजवान दे हत्वों पतले बड़े हाजर आवाज सद्गुरु जी ने नौजवान दे हत्वों जालवाला कटूरा फड़ लिया है उसदे हत्वाल तक के बचन कीता है के पाईगुर शिखा तेरे हाथ बड़े कूमल हन उंगला पतलियां एमलो महंदियां जे में तू एराक मिया रखिया हूई हन की इना हत्वान आल कदे सेवा भी कीती है सेख बचे ने उतर दता बड़ी आज जी सहत पात्षा कर विच आप जी दा बक्षिश कीता हुया तनपदार्थ संप दा बहुत है नौकर चाकर हर वेले अर्दल वेच हुकम दी उडीक कर दे खड़े रहें देने आज ए पहला देना है की इना हत्वान आल आप जी वास्ते गड़वाक टोरा मांज के तो के जल ले आया है गड़वाक टोरा मांजन तो पहला आपने हाथ सुचे गीते में फिर बरतना दी स्वाई कीती ते सवाश जाल सिरी जी लई ले के आंदा है सत्गुरुजी ने नौजवान सेख ते बचन सुने और जालदा कटोरा तर्थी ते उल्टा दता डोल दता सिख नौजवान हैरान परिशान सी के मैं बड़ी सुच मनाल हाथ तो गड़वाक टोरा मांज के ए जाल ले आंदा है पर गुरुदेव जी ने अंगीकारी ने कीता सो को तर्थी उपर डोल दता है लोग की कहनगे के ए नौजवान गुरु की द्रिश्टी वेच किना को पापी किना को करमी है जिस दे हतों गुरुदेव पाथषा ने जालवी पान ने कीता अंदरों अंदर एस सेंसा नौजवान उखान लगा कि गंदे कंदे ओस नौजवान ने बच्न कीता पाथषा मैं मृड कदीमतों सेख परवारदा पत्तरा पाथषा मेरे पासों केड़ी खता होगी केड़ी गलती होगी जिस कारण आप जी ने मेरे हाथ दा जाल परवान नहीं कीता कल गी तर जी कैन लगे बचे ठीक है तेरे प्योध आदे सेखहान तुमी पौल लई होई है सिख़्ी तारी है पर तुसीं केवल सिख़्ी तारी होई है कमाई नहीं तू सिखी नू सूम दे तानवांग साम भी बैठा है सिखी जदों कमाई जान दी है तदों ही पर फल्लत हन दी है अते ओस कमाई होई सिखी दवारा फिर लाहा प्राप्त हन दा है सिखी माननू स्रीरनू अते समुचे मनुखा जनमनू फिर सफला कर दन दी है जदों कोई गुर्षेक सिखी नू कमाउन दा है सिखी केवल तारन करन दा नाम नहीं सिखी कमाउन दा नाम है सिखी किरया हीन नहीं सिखी तां किरया मान होके सिखी दे असूलानू अमल वचले उन दा नाम है सिखी किरया हीन नहीं सगों सिखीतां किरया मान होके सिखी दे असूल जो हन उनानों अमली जामा पहनाऊन लई अमन विच लेऊन दा नाम है सिखी दी शुरुआत सेवा तो हुंदी है मान विच सेवा करन नाल निमरता हुंदी है फिर अंदरों हंकार खत्म हुंदा है हंकार खत्म होनते नाम अंदर टिक के पर्म पुर्ख दी हजूरी दा निवास बक्षिश करदा है, फिर एस हजूरी याद विच वस्दियां फिर सेवा ने करनी पेंदी, अजहे गुर्शिक पासूं सेवा अपने आप हुंदी है, फिर एस हजूरी रूपी याद विच वस्दियां सेवा करनी ने करनी पेंदी, अजहे गुर्शिक पासूं सेवा अपने आप हुंदी है, ओस दा हर करम, हर कदम सेवा दा रूप ता अरजन्दा है, अते ओ एस मरातबा प्राप्त करके वी सेवा दे रस्ते दा त्याग नी क्योंकि ओ जानदा है कि एस सारियां दातां सेवा दे मारकते चलन नाल ही मिलियां होई याँ है, ओ सेवक होई संजीद नह संरोवना, दर दरवेश रसीद, पिर मरस्पोवना दी अवस्था विच विचरदा है, अजहा गुर्शिक सारियां विच प्रमातमा दा निवास जा कि सब मैं जोत जोत है सुए तिस दे चनन सब मैं चनन होई सो हे बच्चे ए जो सवच्चता ते अपने स्रीरते तारी होई है कि मैं बड़ा उजला ए उजलताल दा मान इस वच्चता दा हंकार माननू मलीन करदा है सेवा करन दे नाल मानन दी मलीनता ही दूर हुंदी है गुरुदार अते प्रभुदार ते मान रहत निर्मानता विच सेवा करनवाला ही कबूल हुंदा है सेख नौजवान ने गुरु अपदेश सोन समझ के ओसनु अमली जामा पहनवना अरंप करदता है ताननाल लोडवंदां दी सेवा करे गुरु संगतां अते गुर्मखान दी स्रीर नाल सेवा करके परसंता पराप्त करे गुरु संगतां अते गुरु दे प्यारे गुरु सिखान दी सेवा विच तत पर हो गया मान दे नाल वाईगुदा सिम्रन करके हरी दी सेवा करन लगपे सद्गुरु दे शव्द अदे बचना दी कमाई करके गुरु दी सेवा कर गुरु पर संता पराप्त करनी हो स्कुर्मखनी अरंब करदती प्रमातमा हरी दी टहल की है प्रमातमा जा हरी दी टहल पाव सेवा की है नाम जपना सद्गुरु अर्जन देवजी दा थिती गोडी अंदर पावन फुर्मान हरकी टहल कमावनी जपिये प्रव का नाम गुर पूरे ते पाया नानक सुख बिसरां सद्गुरु दी सेवा किया गुरु दे शब्द ते बचना दी कमाई करनी गुर की सेवा सब्द वीचार ओ गुर्षिक नौजवान गुरु दे बचना दा तार नी बन तान मान ते तानदी सेवा करके पार गरामी सेख बने हैं सद्गुरु कलगी तर जी ने अननंतपुर साहिव दी ऐश पावन तर ते बैट समजाया के निरा स्रीर दी सवाच्छता गुरु दर प्रवान नहीं तानदी सवाच्छता अते सफल्ता संगतान दी सेवा करनाल तान दी सफलता लोड़ बंदान दी लोड़ पूरी करनाल अते मान दी पवित्तरता परमेशरदा प्रबूदा सिम्रन करनाल होंदी है आपांवी स्री अनंत पुर सहब दी तर तीनों परणाम करना आएं हां तान मान ते तान दी सवाच्ता अटे इना दी सफलता वास्ते गुरू पासों अगवाई लेए अटे आपना जानम सफला करिये ते गुरू बचन तान मान तान सब सौंप गुरुकाओ हुकम मने पाई एस देता अरनी बंड आपा गुरू नू समर्पत करके गुरू खुशी प्रापत करिये ते साथगुरु जी दी नदर वेच परवान चडिये विदवाना अते बेपनाहां दी पना तर्त अनंदपुर दी सथगुरु स्रीगुरु गोबन सिंग्जी माहराज जी ने जित्थे जोलम दे टाकरे लई अनंदपुर सहब दी एस पावन तर्ती उपर किले उसारे ताँ जो जालमानों मुँ तोड़ जवाब दिता जा सके जित्थे एस अस्थान ते जंगी मशकां कोड सुवारी नेज़ा बाजी अते होर जंगी सिखलाई दिती जान दी सी ओथे साथगुरु जी ने सिखां दे अंदर अदे आत्मक अते बीर रस पर लई देश पर दे कवियां अते विदवानानों भी सद्दा दे रख्या सी के कोई कवी कोई विदवान जो चंगे असारू साहित दी रचना करेगा जहां पुरातन गरंथांदा तर्जमा उलथा पंजाबी पाशा विच करे ओसनू सद्गुर्जी मू मंगा इनाम देंदेशन एस मंतवलई सारे देश विच सद्गुर्जी ने संदेश पेज दे जिते जिम में मेमा परकाश विच बचन लिखिया है कि आगया कीनी सद्गुर्दयाल विदेयावान पंड़त लिहो पाः औरंग जेब दे सताय हुए रागी टाड़ी पंड़त विदवान जो शिया ते सूफी ख्यालां देवी मुसल्मान सन ओवी सद्गुर्जी शर्ण विच आगया इना विचों को जगदा इतिहास वच इस पर कारना हुंदा है कि केसो सिंग, नर्बत सिंग, देसो सिंग आदक मुसल्माना विचों मीर शबीर, मीर मुश्की, जो नाथमाल दे पुत्तर सन सो हर मजब नाल, हर कराने नल सबंदत विदवान, जो समेधी मुगलिया हकूमत तो सताय होई सन ओ सद्गुर्जी दी शर्ण वेच अनंदपुर सह वागया सद्गुर्जी ने इलम अते उना दी विदवता अनुसार सवदा और जीना पाव खर्चा बन दता इस परकार अनंदपुर साहिब विद्या दा एक महान के अंदर बन गया सद्गुर्जी पास पॉंटा सहिब दे विदवान ते होर विदवान वी आ हाजर हुए सद्गुर्जी ने पॉंटा सहिब दे अदूरे पए विद्यक कमानों पूरे कर ले विदवाना दिया जिम्यवारियां लादतियां ड्यूटियां लादतियां जो देन रात बड़ी लगन नाल विद्या दे परचार अते परसारले उद्दम कर दे अनांदपुर साहिब अते आसपास दी लुकाई नू साथगुर जी ने विद्या पढ़न दे अदेश दे के जो विद्या नहीं पढ़दा ओखोते दी ने आई हैं अजिहा दरसा के बचन वी कीता के अच्छर काशना पड़े तिन गर्दब साथगुर जी ने होर बचन कहे पाई पढ़ान विखे गुन अहे अनेक साथगुन परापत आद बबेक गुर्मकी अच्छर जो हैं पाई सेंग सेंग ते सीखे जाई साथगुरु जी चंगी कवता अते बीर साहित लिखन वालेयानों कीमती तोफेते नगद अनाम देके निवाज दे एतों ताक के साथगुरु कलगी तर पाथशा रात दे समय विदवाना दे तंबुआ वेच चले जान दे ते उना दे सरे हाणया हेठा मुरा राख उना उपर कीमती दुशाले पागे उना नो निवाज दे विद्या दी इन्नी कदर सभ क्रिया कर दे देने चड़े विदवान वी गुरु जास कर दे होर वदे रे शौकनाल अदूरे कमानों पूरा कर ले जुट जान दे अते सद्गुरु जी दी विद्या दी अते विद्या वान दी कदर दानीतों वारने फेरने जान दे के तनहन सद्गुर जी जो विदवाना दे ते विद्या दे इन्ने कदर दान हन एसे अनंदपुर साहव दी पुवित्र तरती थे साथगुर्जी ने विद्यासर जिसनु विद्यातर गरंथविकेदा है जिसदा अपना ही वजन नौ मानसी तियार करवाया अते अनेका हूर गरंथां दे उडथे हूर न पाशामातों पंजाबी पाशाविच करवाई अते नवे बीर रसी अते विद्या दे सुमें ग्रंथां दी रचना करवाई बदकस्मती नाल ए अमोलक खजानना सिरी अनंदकर सहब दा कला शडण समें सरसा नदी दी पेट हो गया जंगी मशकां ते विद्या दा कार्ज एक को समें एक स्थान दे हुंदा शास्त्रान दे नाल शास्तर नो पूरी पूरी बराबरता दिती जान दी सद्गुरु कलगीतर जीदे समें तों पहिलां ते ओस समें ब्रह्मन किसे गैर ब्रह्मननों संस्क्रित विद्या वेच जो ग्रंथ सान उना दी तालीम नई सी दिन दे जो ब्रह्मन सान ओ गैर ब्रह्मन नू संस्क्रित जां संस्क्रित वेच लिखे गए ग्रंथ उना दी तालीम किसे होर नू नहीं संदिन दे केवल ब्रह्मना दे करावच जनमे बच्चे नू ही विद्या दिया कर दे सन बाकी दे तेन वर्ना विच किसेनु ना विद्या पढ़नदा ते ना पढ़नदा कोई अधकार सी कलगी तर जिने विद्या दे परचार अते परसार दे लई लुकाई दे सिर्तों ब्रमन दा जूला लौन वास्ते विद्या दा खुला परचार करन वास्ते अनंदपुर सहब दी तर तीतों बनार सजाके संस्कृत विद्या अते होर विदेक गरंधा दाध अधेयाँ करनवास ते सफेध बस्तर तारण कराके अते गिल्टिया पावततिया बनाके पांच शिख्गानू पे जिया उनानों उजेहा रूप देखे अनंदपर सैबत उँ पांच शिख्गानू सांस्क्रत अते होर विद्यादा अधियान करनवास ते बनारस पेजे है जिनादा नाउ इतियास विच पाई कर्म सिंग जी पाई गंडा सिंग जी पाई वीर सिंग जी पाई सोबा सिंग जी अते पाई राम सिंग जी करके अंदा है इना गुर्मुखा ने बहुत कठनाईया सहार के विद्या परापत कीती अते बिखड़े समेद रान वी सिखां विच विद्या दा परसार कीता इना पंजांतों विद्या परापत करके जो पंथ चलेया ओजनू निर्मले संपरदाईदे नाउनार सतकारिया जान्दा है इतों ताक के बनार से पंड़त लोग वी निर्मले सिखां पासों विद्या परापत करके मान मसूस करएा कर देसान। तान्गुरु गोवन सिंग सायव जी दी बक्षिश परापत इना गुर्मखां पासों बनारस दे पंडत वी विद्या परापत करकी अपना मान मसूस करया कर दे सन। इसे करके निर्मल पेखदे सादुआ ने हरदवार बनारस पंडतांदे गड़ां विच अपने अस्थान अपने अखाड़े स्थापत कीते जित्थे विद्या दा परचार कीता उत्थे बाकी तर मादे तो लनातमक अदे आएंदवारा तनसत गुरु सिरी गुरु गरंथ विच अपना बहुत वड़ा योग दान पाया अजवी वड़े अखाड़े अते शोटे अखाड़ेयां दे रूप वेच निर्मल आश्रम पंथ दी वडमुली सेवा ए गुर्मक प्यारे नवारेने सार कुतावली दे करता ने लिखिया है कि जहां तनी पहुंचा नहीं जह जापां जिते विद्या दाती तरती अनंदपुर सहीब नो नमसकार करन जाना है उते जो साधी कौम वेच विद्या प्राप्ती दी काठ आन बनी हैं उस काठ नो पूरा करन वासते आप वद तो वद्या प्राप्त करन दा यतन करिये अते अपने वच्चेया नो उचेरी व आपने पूरी वाल आईये जमें सार कुतावली दा कतन है के ताबलाग विद्या को पड़े जाबलाग काठ में प्राण जाहां तनी पहुंचे नहीं तहां पहुंचे विद्वान चड़ आए वैरी जर्नेला नो मरीद बनावनवाली तारत अनंद पुर दी हिंदू पहाडी राजयां ते वजीर खादियां फोजाने साथगरु जी नो प्राज़त करन वासते बार बार अनंद पुर साहिब उपर हमले की ते पर हर वारी मूँ दी खानी पही अते चोड़ी विच हार पुआ के वाबस मुड़ दे रहे अखीर बाईता अर्द राजयां ने औरंग जेव दे दरवार दरखास्त लेके पे जी के असी अपने बलबुते गुरु गोबन सिंग जी नो पराज़त नहीं कर सकते इसलिए तुसी किसे अपने नामवर जर्नैल दी कमान हेट फाज पे जो असी उसदा पूरा साथ दे आंगे ताँ जो जहां पना दे राज़ विच गुरु गोबन सिंग वलों जो बगावत उठाई जा रही है उसनो दबाया जा सके उस उपर कबू पाया जा सके औरंग जेवने सैद खान नाम दे जर्नैल ये सैद खान पीर बुद्धु शास डौरा जिनाने पंगाणी दे जो दविच अपने पांचसो पठान सेवक अते अपने दो पुतरां दे शही दी जाम पी जान उपरंथ सद्धु जी पासों पौंटे शेर वेके केसां समेथ कंगे दी बक्षिश पराबत कीती सी ओस पीर बुद्धु शास डौरा दा ए रिष्टे विच साड़ा लगदा सी और इसनो औरंग जेव दी फाज विच पंच हजारी दा खिताब पराबत सी और बड़ा नाम पर जर्न समेथा सी सो सैद खान नूं सद्धिया जो चड़ दी जवाननी विच बड़ा सुंदर डील डॉलवाडा बलवान जवान सी एसन ने दखन विच बहुत सारियां मुहमा विच जितना पराबत कीतियां सान अते आपनी बहाद्रे दी तांक जमाई होई सी औरंग जेव ने एस सिंग जीनों जिन्दा पकड के लियाओं जां सदा लई खत्म कर देंदा हुकम देके अननदपुर साहब उपर चड़ाई कर लिपे जया चड़ दी जवानी फोजा नाल बड़े हंकार विच मत्ता हुया सैद खान फोज लेके औरंग जेव दी कुशी लैंड ली दिली तो हो गया पड़ा दर पड़ा करदा सैद खान सदोरे दे नजदीक पुझा मन विचार आई कि एस सदोरे नगर विच मेरी हम शीरा पैन सगी पैन नसीरा रहनी है जो खुदार सीधा प्यार दी मूरत है क्यों ना मैं उसनों मिल जावां ते नाल ही नसीरा पैन पासूं अपनी जेतले अशीरवाद पराप्त करां ए आसला है कि सैद खान बिबी नसीरा पास पुझा पैन ने सैद खान दा एस वेले एस हालत विच आउन दा कारण पुझे है ते सैद खान ने औरंग जे बलों ओसनों फाज दे के सिरी गुरु गोवन सिंग जीनों जिन्दा पकड़न ज जानों मार देन दा जो हुकम देता सी सारा बरतांत अपनी पैन नसीरा नों दस्या है सैद खान दी ये गल सुनके बिबी नसीरा दे नेतर बंद हो गया है अखां सेजल हो गई हैं और नेतरां विचो हंजू बैत ले ठंडा होका पर बिबी नसीरा ने सैद खान नों उतर द करता सैद खां तूं खदा दे रूप तर्तीदा पार हर नवाले हुसन वजूद खदा रसीदा तन स्री गुरु गोवन सिंग जी उपर पैड़ी सोच लेके हमलावर बन किया हैं खदा तैनू एस मनसूबे वेच हार देवे अते कल गी तर सद्गरु तुनो अपनी मेर दरिश्टी नाल नवाज देन ओ अंतर जामी हैं एप पांच हजारी खदाब सदा नहीं जे रहने शाहाद यां खुशियां सदा नहीं रहन दियां एच चार को दिना दी गाला है सदा किसे ने इते नहीं टेके रहना जो नेकी कमा गया संसार उसनों ही याद करदा है सैद खान जालम लोग जो करदेने उनानों लोग हमेशा नफरत दी नगाह नलतक्न गे अजेवी समाएं एस पैड़े करमतूं तू तोबा कर ते बापस मुड़ जा सैद खान ने पैणनों उतर दे तब मेरी हम शीरां पैणन सीरां पैण पला लोच दियाने पर तू मैंनू बाद दुआ दे मेरा हांसला पस्त कर रही है तू मैंनू बाद दुआ दे के मेरा हांसला टा रही है पैणन सीरां ने उतर देता वीरना मैं तैनू को बाद दुआ नहीं दिती सगों तैनू बाद दुआ लैंड तों बचा रही है कल गी तरजीदी तेरे ते मेरे द्रिश्टी पागई ते मेरी एहोई अरदास है कि ओ मेरे द्रिश्टी अपनी तेरे उपर पाके तेने सोजी दें मेरी ता दुआ है ए दुआ साइद खान पे अनपासों वदाईगी ले विदा हुए अगले ही दिन उस ने अपनी मुगल फाउज जो अनंदपुर सेवनों के राप आई बैठी सी नो तियार कीता है ते जंग अरम कर देती साइद खान ने कल गीता रजीते अपनी बंदूग दा निशाना से देया पर किसे गैबी शक्ती ने ओस दा निशाना चुका देता साइद खान हरान सी कि अज तक मेरा निशाना कदी चुकिया नहीं मेरा अज एक की माजरा वरते है मेरा अज तक कदे निशाना चुकिया ही नहीं पर अज की ये माजरा वरते है मुड पैन नसीरां दा पैगामे उपदेश याद आवे ते मान कलगी तर पात्साजी दा ख्याल जद मान विच आवे ते मान कुछ दरब दा जावे शाम तक कमसा आंदा जंग होया दो में तेरा जम के लड़ियां पर सैद खान नो को सफलता प्राप्त ना होया अगला दिन चड़े है मुड जंग अरंप कर लई दुवल्लेई फोजा ने त्यारी कीती इदर सैद खान अपने मन विच तार बैठा है के जे साथगुरू अंतरयामी ने हर दिल्दी हकीकत जान दे हन जे ओ खुदार सिधा फकीर हन खुदा तक पुझे होई फकीर हन ता उ मेरे सामने बिना हथे आरां तूं आके मैनू दर्शन दें मन विच ए फुरना बनाले सैद खान के जे सद्गुरू सचमुच ही खुदा तक पुझे होई फकीर हान ता बिना शास्तरां तूं मेरे समने आके मैनू देदार बख्ष अंतर जामी दाता दिलां दे मेरम साया कलगी तरजी दवली जुडियां फाजानू चीर दे सरपट कोडा पजा आके सैद खान दे आ समने परगट होई सैद खान दे समने आ खलोते और सद्गुरू जी नू अपने समने तक के सैद खान उची-ची पकारन लगा कि मैं आयद खुदा बंदा ही ॥प्यां आयद के मूर्दए है, राकुन यू जिन्दह पहँ लोग को रब आ गया है कि रब दा प्यारा बंदा अउधा पीया है रब सथूल जामे विच आ रहे है तांजो किसे मूर्दे नु जवाल सके ए बोल पुकार देयां पुकार देयां सैद खां पता नी केड़े मंडला विच जाप हो जाते सद्गुरु दे मूरे सिजदे विच पैगे है मुड़ मुड़ सद्गुरु जी दे लगाम विच रखे चर्णा नू चुमदा जावे फौजा एक क्रिशमा वेक हैरानी नाल मूँ विच उंगणा पाके पत्थर दे बुत बणी ये सब माजरा वेकरियाने सैद खां ने स्रीकल की तरजी दे अगे बेंती कीती सद्गुरु जी मैं हुण आप जीदा गुलाम बंदा हां मैंनू हुकम करो मैं हुण तो हाड़े पक वेच वेरियान दे नाल लड़ांगा पर सद्गुरु ने आख्या नहीं उसनू मना कर देता है ते हुकम कीता है कि सैद खां तेरे जिनने सुआस बाकी हन हुण उना नू तूँ खुदा दी बंदगी करके सफला कर साड़े जिम्में जो परमात्मा ने ड्यूटी लाई है असी ओसनू बड़े चानाल पूरा कर रहे हैं ते करांगे पाईसंतोक संग जी ने लिखिया है किरपा द्रिष्ट ते तारसे रहा था किरपा द्रिष्ट ते तारसे रहा था तत शिन सेवक की नी सना था सिक फाउजां ते तुर्क फाउजां बड़ियां हराम संग के एकी काउतक बरते हैं किसे नो को समझ नहीं आ रही सी सद्गुर जी सैद खान जरनायल नो जी दान बक्षिश करके कोड़े नो अड़ी ला वेख दियां वेख दियां खालसा दला मेच चले गए तुर्क फाउजां दंगसान के गुरुगोवन सिंग जी ने हथे साड़े डालवच आये ते साड़े सरदार दे सिर पता ने की तूड़ गये ते सही सलामत बापस भी चले गये औरंग जेवने ता उना नो जिन्दा पकड़न जा मारन दा हुकम कीता हुया है ते असी आएं भी ऐसे कारन करके हैं यह हुया की उदर सैद खान ने फाउजानों हुकम देता कि मैं हुन तो आड़ा सरदार नहीं रहा मैं गुरु गोबन सिंग जिदा गुलाम हो गया है तुसी अपनी मर्जी ना लड़ो पामें बापस जाओ मैं हुन खुदा दी बंदगी करन वास्ते चले हैं एक है के सैद खान दुआबे विच दी हुन्दा होया कांगडे दियां पहाडियां विच नाम लीन हो कंद मूल खाके प्रभु बंदगी विच जुड़ गया अते समा पाके बड़ा अनपवी पुर्श परगट होया अते उसे अनपवधी सेध ते सैद खान ने अपने प्रमेशर वलों बक्षे होय उस अनपवधी सेध ते साथगुरु स्रीगुरु गोवन सिंग जी नू दमदमा सैफ दे स्थान ते मिलना कीता अते गुर असीसा प्राप्त कीती है प्रिंसिपल स्थवीर सिंग जी दे लिखन अनुसार सैद खान सद्गुरु जी दे नाड नंदेड तक नवेया इदर जदों पीर बुद्दु शा अते पैन नसीरानों एस समुचे वरतारे दा माजरे दा पता चलेया उना खुदादा लख लख शुकर मनाया के सद्गुरु जानी जान गुर्देव ने सैद खान दी कलियान करदती है इते गल एक सैद खान दी नहीं तुर्क फोजदे परसिद जर्नैल मेमू खान ते सैद बेग इना ने भी मचे जुद विच सद्गुरु कलगीतर पात्साजी दी शर्न प्राप्त करके गुरु नदर दे पातर बन अपना जनम सफला कीता है सैद बेग गुरु की फोज विच शामल होके वडे जुद्दा विच दुश्मना दे नाल लड़या और सद्गुरु जी ने ओस दी एस बहादरी ते परसन होके नाम दी दाद बक्षिश कीती अजही है ए नर्वैरतर ती अनंदपुर सहब दी जिते सद्गुरु जी उपर जो दुश्मन भी होजा चड़ा के आए ओ अपनियां जर्नयलियां शटके अपनियां सरदारियां शटके गुरु दे मुरीद बनके अपना जीवन सफला कर गए जे गुरूदी द्रिष्टी मुगल दुश्मनानों सिखी दान पराप्त कर सक दी है तो आपने आपने आपनों गुरूदा सिख कहलोना है जे पूरे गुरूदी द्रिष्टी चड़ आए वैरी मुगल दुश्मनानों सिखी दान पराप्त कर सक दी है ते आपां ता अपने आपनों गुरु के सिख कहलों दे हां समा है गुरु दी शर्ण विच पैके गुर असीशां प्राप्त कर सिखा सद्गुर जी ता इन्ने कर पालू हन के वैरी जां दुश्मन नू एक पलक विच अपनी मेर द्रिश्टी नाल नदरो नदरने हाल कर दन देने तुँ नाम तरी एक सिख नाखवा के वल नाम तरी एक सिख ही नाखवा सचे दिलों सद्गुर जी पासों सिखी दी दाद मंग गुर सिखी दी जाचना कर अते एस जाचना करन सदके सचा सिख बन ते उकार के कैसत गुरू जी राख पिता प्रभ मेरे मुह निर्गुन सब गुन तेरे रहाओ राख पिता प्रभ मेरे मुह निर्गुन सब गुन तेरे रहाओ पंच बिखा दी एक गरीबा राख हो राखन हारे खेद करह अर बहुत संताव है आयो सरन तो हारे कर कर हारे यो अनक बहु पांती शोड़ कत हूना ही एक बात सुनतां की ओटा साद संग मिट जाही कर किरपा संत मिले मोहे तिनते तीर जपाया संती मंत दियो मोहे निर्पव गुर का शब्द कमाया जीत लए ओए महां बिखादी सहज सुहेली बाणी कहु नानक मन पया परगासा पाया पद निर्बाणी गुर्देव पात्षा सद्गरु जी जेसनु सिखी पर दान करदन देहन ओसदा लोक वी सुखी पर लोक वी सुहेला हो जान्दा है संसार अंदर गुर्षिखी दी दात नालों होर कोई वी दात वडमुली नहीं माया अते कल जुग दे प्रवाव कारण सिखी दात दी अजदा नौजवान कदर नहीं पा रहा क्योंके पर्ख पते निर्ना करनवाली अकल ही नहीं है बुद्धी ही नहीं है ताद ही बाबा कवीर जी ने पावन बचन कीता है ना जो तनगुरु गरंट सहव जी दे आंग 1372 उपर दर जाए के पर्ख वाली आखतों बिना हीरा भी कवडियां दे मुल चला जानदा है बाबा कवीर जी बचन कर देने के जे पर्खन वाली आखनाना हुए ते फेर हीरा जो अतियंत वडे मुल दा हुनदा है ओ भी कवडियां दे मुल चला जानदा है पावन बचन है कि कबीरा एक अचम्बाव देखे ओ, हीरा हाट बिकाए, बंजन हारे बाहरा, कवडी बदलाय जाए जोदड़ी करिये के सत्गुरू सानु सिखी, गुर्षिखी नू पर्खनवाली पार्खु अक बक्षिश कर दें। अते सिखी दी आनशान केसानु आँचनी आउन दित्ती। सिख्खिदी पर्ख करंदी एक प्रमातमाने 30 गुर्मक प्यारे पाईशाह पाईशबेग संग जी ते पाईशाह बाजशंग जीनु जीना प्यों पुत्राने नवाबियानु ते संसार दे सुखानु जुत्ती दी नोक नाल ठुकराके प्यारी सिखी नू साबत सूर्थ निबाण वास्ते चर्खडियां ते चड़ अपने आपनू तुम्बा तुम्बाता करवालेया पर अमोलक सिखी के सांस्वासानाड निबाा के सदालई अमर हो गए ए नौजवान अज जेश पावन अस्थान दी चर्ण तूड़ी मस्तकनू लाउन लई जेश तर्तनू सिजदा कर लई तूँ सिरी अनंदपुर सहब पुझा हैं इते गुर्षिखी दी दाथ पंजाप यारेयाने सिर दे के कलगी तर पात्सा पासों अपनी चोड़ी तूँ वी करदम बिना मुल तारे सद्गुरू जी पासों गुर्षिखी दी दाथ पराब्त करला है ते करला है अपना जन्म सफला और अपना जन्म सफला करके गुरू पात्साजी दीया खुशियां वादे बच पराब्त कर तनगुरु रामदा सहीव जिदा पावर फ्रमान है कि सारे अनालों वड़े पाग, सारे अनालों उच्चे कर्म उना गुर सिखां दे हन जो गुरु दी शरण नू ग्रैन करके गुरु रहमत, गुरु बक्षिश प्रापत कर लें देने साहिब हुक्म कर देने सब दू वड़े पाग गुरु सिखां के जो गुर चरणी सिख पड़ते है एसलिए हर नाम तरीक गुरु शरण ग्रैन कर सिंग साज वड़पागी बन जणा चाईदा है गुरु शरण परापत करन दी रीद कलगी तर सद्गुरु जी ने पंजां प्यारयानों बक्षिश कीती हुई है जो गुरु शरण परापत करके गुरु वाला जीवन पतीत करदा है सद्गुरु जी ओसनु किनियां को बक्षिशना नवाज देहन पटांदी जवानी सर्वन करिये फ्रमान कर देने पाट जान के हे संसार दे लोग को गुरु दी शरन विच आउनतों पहला जदों असी अजे नाम विहुने साथा जीवन ओस समे एक कच दे समान सी ते जदों असी सद्गुरु जी दी शरन नू प्राप्त करके नाम दी दात दे अधकारी बन गया ओहो कच वरगा साधा जीवन कंचन वरगा बन गया, सोईने वरगा बन गया साधा पहला गुरु अते नाम विहुना जीवन एक जहर समान सी, बेक समान सी दिन, राद, काम, करोध, लोव, मो, हंकार, अते संसारी वाशनामा दी जहर नाल, बेक नाल, नको नक पर्या होया सी, नाम प्राप्ति तूँ पहला दा जीवन, गुरु दी शरन आउन तूँ पहला दा जीवन पर गुरुवाले बनन अते नाम जपदी कमाई नाल साड़ा हुन जीवन अमरतमई नामरासवडा बन गया है पहला नामतों भी हुना जीवन एक लोहे दे समान सी पर सद्गुरुदी बक्षिश अते नाम दी रह्मत नाल ए जीवन बेश कीमती लालदी नियाई बन गया है नाम ग्यान दी बरकत सद्गा हुन वाला जीवन एक सुच्चे मोती दे समान बन गया है सद्गुरुदी रह्मत करके साड़े नाम भी हुने जीवन नू जो एक सदारन लकड़ दे समान सी नाम दी शो दे के नाम दी दात दे के चंदन वर्गा बना दता है गुरू दी रहमत नाल अते नाम जपदी बदावलो जो गुरू ने बक्षिश कीता है साधे जीवन दे सारे दुख दरिदर दूर हो गए पाटजान फरमान कर देने के साधा तजरबा एए है के जेडा जेडा भी गुरू दे चरना उते आके अपना मस्तक्त का दन्दा है गुरू दे चरना नू पर सलेंदा है गुरू नू आपास मर्पत कर दन्दा है आपास मर्पती उते तरुठ के खोश होके फिर पूरा गुरू नाम दी दाद बक्षिदा है जेस सदका ओस जीवदी पशुआ वर्गी प्रेता वर्गी बिर्ती बदल के मनुखाँ वाली अते फिर स्रेश्ट देवतियां वाली बुद्ध हो जान दी है पाटसाइबाना ने की हुकम कीता है पड़िये उनादा निजी अनपाव कच्चहों कंचन भयो शब्द गुरो सर्वनह सुनेयों बेखते अमरत होयो नाम सात गुर मुख पणेयों लोहों होयो लाल नदर सात गुर जद तारै पाहन मानक करै ज्यान गुर कहयो बिचारै काठों हों सिरी खांड सात गुर कीयों दोख दर दर तिन के गए सात गुरू चर्न जिन पर सेया से पास परेत सोर नार बहे हे गुरू दे सिख अकवन वाले तूवी गुरू वाला बनके सद गुरू जी पासों और परोकत दरसाइयां दातां अपनी चोड़ी पुआ के अपना लोग पर लोग स्वार ला लोग मैं